हेलो फ्रेंड्स, आप सबका हमारे YouTube channel the efficient engineer में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अपना टॉपिक शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियोज़ को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स को हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ गियर। गियर कितने टाइप के होते हैं और गियर क्या है। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का अपना topic types of gear. Friends, सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए गियर होते क्या हैं। फ्रेंड्स, गियर हम यूज करते हैं पावर ट्रांसमिशन में। पावर ट्रांसमिशन क्या है फ्रेंड्स? पावर को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर ले जाना पावर ट्रांसमिशन होता है। पावर ट्रांसमिशन के बहुत सारे मेथड होते हैं, जिनमें से गियर भी एक मेथड है। गियर में होता क्या है फ्रेंड्स, दो हमारे व्हील होते हैं जिन पर दांते कटे होते हैं, वे आपस में मैच करके चलते हैं, जिससे एक कोई ड्राइव गियर होगा वो दूसरे गियर को पावर ट्रांसमिट करता है। तो फ्रेंड्स, चलिए हम आपको बताते हैं इंडस्ट्री में मेन मेन कौन-कौन से गियर यूज होते हैं। फ्रेंड्स, पहला गियर है स्पुर गियर। फ्रेंड्स, इस गियर में होता क्या है, इस गियर में टीथ हमारे जो हमारे गियर की एक्सिस है उसके पैरेलल होते हैं। यह गियर जनरली कम लोड और कम आरपीएम पर यूज होता है और यह एक जनरल यूज होने वाला गियर है। फ्रेंड्स, सेकंड होता है हमारा हेलिकल गियर। हेलिकल गियर के टीथ एक्सिस से कुछ एंगल पर कटे हुए होते हैं और ये गियर मैक्सिमम हाई स्पीड और हाई लोड को ट्रांसमिट करने के काम आते हैं। हेलिकल गियर को भी कई पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा बेवल गियर। फ्रेंड्स, अगर दो शाफ्टों के एक्सिस एक दूसरे को काट रहे हों और वे एक दूसरे के 90 डिग्री पे हों तो वहाँ पर हमारा बेवल गियर यूज किया जाता है, जो आप पिक्चर में देख भी सकते हैं। इन दोनों शाफ्टों के एक्सिस एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। फ्रेंड्स, फोर्थ है हमारा बर्म गियर।
इस गियर में होता क्या है, एक शाफ्ट होती है, शाफ्ट पर स्क्रू यानी चूड़ियाँ कटी होती हैं, इसे बोलते हैं हम बर्म। और हमारे पास एक गियर यानी एक व्हील होता है जिसके आउटर पर टीथ कटे हुए होते हैं। ये दोनों आपस में मैच करते हैं तो जिस शाफ्ट पर हमारे स्क्रू होते हैं उसे बोलते हैं बर्म, और ये जो हमारा राउंड वाला व्हील होता है इसे बोलते हैं वर्म व्हील। तो ये पूरी असेंबली कहलाती है बर्म गियर। ये कहाँ पर यूज करते हैं? जहाँ पर दो शाफ्टों के एक्सिस एक दूसरे को ना काट रहे हों और उनमें पावर का ट्रांसमिशन एक डायरेक्शन से दूसरी डायरेक्शन में हो रहा हो, यानी 90 डिग्री पे हो रहा हो। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा रैक एंड पिनियन गियर। इसमें होता क्या है फ्रेंड्स, एक हमारी सॉलिड बार होती है, उस पर टीथ कटे हुए होते हैं और उन टीथ पर एक व्हील चलता है। इसमें होता क्या है, हमारी जो पावर का ट्रांसमिशन है वह रोटरी मोशन से लीनियर मोशन में होता है। फ्रेंड्स, उसके बाद है हमारा इंटरनल गियर। यह एक तरह की असेंबली होती है। इसमें एक बड़ा गियर होता है जिसके आईडी के में टीथ कटे हुए होते हैं और उसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे गियर होते हैं। ये गियर की क्वांटिटी रेशियो और पावर लोड के हिसाब से चेंज होती है। फ्रेंड्स, ये थे कुछ मेन मेन गियर्स जो पावर प्लांट्स में हमारे यूज होते हैं। फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कृपया लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।